छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका बीएससी नर्सिंग जो है कंप्लीट हो गया है और जीएनएम नर्सिंग जिनका जिन्होंने किया है, चाहे बीएससी नर्सिंग वाले हो चाहे जीएनएम नर्सिंग वाले हो, आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि छत्तीसगढ़ में जो है स्टाफ नर्स और रेडियोग्राफर के लिए जो है एक सौ इक्यानवे पोस्ट जो निकला है उसके लिए आप जो है आवेदन कर सकते हैं। और ये आपका सीधी भर्ती है, सैलरी भी आपको एक अच्छा खासा सोलह हज़ार रुपये पर मंथ जो है सैलरी आपको जो है देखने को मिलेगा। तो सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न, आयु सीमा कितना है, चयन प्रक्रिया किस तरह से होगा और स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा की तैयारी आप जो है किस तरह से कर सकते हैं, सिलेबस पूरा आप लोगों को कंप्लीट बताऊंगा। और आपको जो है स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा के लिए कौन-कौन से बुक से जो है आपको प्रिपरेशन तैयारी करना चाहिए और इसके अलावा आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट जो है क्या, परीक्षा शुल्क जो है कितना है, सभी डिटेल्स इस वीडियो में इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, जिससे आप जो है स्टाफ नर्स के बारे में सभी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगा। और जो स्टूडेंट जिनके पास बीएससी नर्सिंग चाहे जीएनएम नर्सिंग का क्वालिफिकेशन नहीं है, वो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखिए, आप लोगों के लिए भी फ़ायदा है, ताकि आप लोग जो स्टूडेंट मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं वो भी जा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को आवेदन के बारे में बताना चाहता हूं कि आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट जो है क्या है। तो ग्यारह अप्रैल से जो है आवेदन करने स्टार्ट हो गए और लास्ट डेट की बात करें तो आपका पच्चीस अप्रैल, पच्चीस अप्रैल आप शाम पाँच बजे तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आप लोगों को मैं पोस्ट बता देता हूं कि कितना कितना पोस्ट कौन कौन से कैटेगरी के लिए जो है निकला स्टाफ नर्स के लिए। तो जनरल कैटेगरी के लिए छप्पन है, ओबीसी के लिए एक सौ पचपन, एससी के लिए एक सौ अंठावन, एसटी के लिए उनचालीस। तो स्टाफ नर्स है जिसे बोलते हैं एसएनसीयू। क्वालिफिकेशन की बात करें तो BSc nursing, post basic BSc nursing चाहे जीएनएम नर्सिंग, और इसके साथ ही आपका दो वर्ष का अनुभव अथवा जीएनएम उत्तीर्ण के साथ पद से संबंधित तीन वर्ष का अनुभव। तो आपको जो है दो वर्ष का, यदि आपने बीएससी नर्सिंग किया है तो आपको उसके साथ जो है दो वर्ष का आपका जो है अनुभव होना चाहिए, और जीएनएम नर्सिंग जीएनएम कोर्स किया है तो आपको तीन वर्ष का जो है अनुभव होना चाहिए। और इसके साथ ही नर्सिंग काउंसिल में पंजीयन होना अनिवार्य है। शासकीय स्वास्थ्य संस्थाओं के एसएनसीयू में पूर्व से कार्यरत अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। मतलब यह कहने का मतलब सीधा सीधा साफ कि जो स्टूडेंट जिन्होंने बीएससी नर्सिंग अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद कहीं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कहीं काम किए हैं तो उनके पास दो वर्ष का कोर्स जो है होना चाहिए और साथ ही जीएनएम का तीन वर्ष है और आपका जो है नर्सिंग काउंसिल में जो है रजिस्ट्रेशन आपका होना चाहिए, फिर आप इसके लिए एलिजिबल है। शुल्क की बात करें तो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट को आवेदन शुल्क तीन सौ रुपये लगेगा, ओबीसी वाले स्टूडेंट को दो सौ रुपये और एससी एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को जो है सौ रुपये जो है आवेदन शुल्क लगेगा। शुल्क की बात करें तो कि शुल्क आपको जो है किस तरह से देना है, तो शुल्क जो है आपको ऑनलाइन ही देना है। और इस जैसे कि आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया तो डीईओ मतलब एक वर्षीय कंप्यूटर डिप्लोमा भी आपका जो है होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कुल विज्ञापित पदों की संख्या आपके एक सदस्य यानी कि आपका जितने पोस्ट निकला है एक सौ इक्यानवे पोस्ट, उससे जो है दस गुना बीस गुना जो है फॉर्म फिलअप होगा। और इसके साथ ही आपको बताना चाहता हूँ कि इसका सिलेक्शन जो है किस तरह से होगा। तो आपका सिलेक्शन जो है रिटर्न एग्ज़ाम होगा, उसके बाद एंड कौशल परीक्षा होगा, उसके बाद ही आपका जो है सिलेक्शन होगा। तो कौशल परीक्षा के लिए आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर यही है तो क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जब तक आपका कौशल परीक्षा एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई नहीं करेंगे आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो आप लोगों को मैं बहुत बड़ी जानकारी देना चाहता हूँ कि चार हज़ार आठ सौ अस्सी उम्मीदवारों को कौशल परीक्षा के लिए जो है बुलाया जाएगा, क्योंकि इतने मात्रा में जब सभी को बुलाया जाएगा फिर उसके बाद ही तो सिलेक्शन होगा। तो आपको जो है रिटर्न एग्ज़ाम में भी मेहनत करना होगा, कौशल परीक्षा में मेहनत करना होगा, फिर आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। तो सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा में 150 प्रश्न पूछे जाते हैं, कुल मार्क्स 150 मार्क्स होगा, यानी प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक होगा। और आपके बात करें तो आपके सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न की तो जनरल इंग्लिश से आएगा, रीजनिंग से आएगा आपके एग्ज़ाम में, मैथ्स से आएगा। तो रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में आपका क्या क्या आएगा, तो रीजनिंग में आपका आएगा मौखिक तर्क, गैर मौखिक तर्क, पहेली, तार्किक विचार, आंकड़ा निर्वचन, डेटा पर्याप्तता, विश्लेषणात्मक तर्क, बाल चिकित्सा नर्सिंग, मनोरोग नर्सिंग, नर्सिंग में कंप्यूटर, पर्यावरण की स्वच्छता, नर्सिंग के बुनियादी ढांचे, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, जीव रसायन, स्वास्थ्य शिक्षा और सामुदायिक फार्मेसी, नागरिक शास्त्र, औषधि बनाने की विद्या, पोषण, स्वास्थ्य शिक्षा और संचार कौशल, क्लिनिकल पैथोलॉजी और फार्मास्यूटिकल रसायन शास्त्र, ये आपके जो है सिलेबस हैं। तो इन्हीं सिलेबस में से आपके जो स्टाफ नर्स है और भर्ती परीक्षा है नर्सिंग वाले स्टूडेंट के लिए, तो आप जो है तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। और जिससे आप जो है स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा जो निकला है आप लोगों के लिए जो है व्यापम के द्वारा, तो आप लोगों का सिलेक्शन जो है हो जाएगा। तो स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा जो है बहुत ही अच्छा है, और क्योंकि इसमें आपको एक अच्छा खासा सैलरी जो है सोलह हज़ार रुपये पर मंथ जो है सैलरी आपको देखने को मिलेगा। तो सोलह हज़ार रुपये भी कम नहीं है, सोलह हज़ार रुपये बहुत बड़े रकम होता है। तो आप जो है तैयारी अपना बहुत अच्छे से कीजिए, बेस्ट तैयारी अपने अच्छे से कीजिए ताकि आप स्टाफ नर्स बन सकते हैं। और जो स्टूडेंट मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं वो मेडिकल फील्ड में जा सकते हैं। तो इसी तरह जो स्टूडेंट मेडिकल में आना चाहते हैं आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं, फार्मेसी कर सकते हैं, पैरामेडिकल कर सकते हैं, एमबीबीएस कर सकते हैं, बीएमएस कोर्स कर सकते हैं, क्योंकि मेडिकल मेडिकल फील्ड में पैसा बहुत ज़्यादा है और आपको पेशेंस थोड़ा सब्र रखना पड़ता है और मेहनत जो है बाकी सब्जेक्ट से आपको ज़्यादा करना पड़ता है। फिर आपको जो है बहुत अच्छा एक सैलरी पैकेज जो है देखने को बहुत ही अच्छे अमाउंट में आपको मिलेगा। तो आप जो है स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा निकला है, इसके लिए 11 अप्रैल से 25 अप्रैल तक जो है आप आवेदन कर सकते हैं। और स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के बारे में आपको बता दिया। इसके साथ ही आप जो है करंट अफेयर्स और रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग के लिए आपको अरिहंत का मास्टर रीजनिंग लीजिए, जिसमें आपका पूरा तार्किक जिस जो भी अंक तार्किक गणित आएगा मैथ्स है उसमें आपका पूरा सॉल्व हो जाएगा। इंग्लिश के लिए, जनरल इंग्लिश के लिए, ग्रामर के लिए आपको एसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन के आप दिशा पब्लिकेशन के आपको लेना है। और एक ज़रूरी बात आपको बताना चाहता हूँ कि एसेंशियल इंग्लिश में आपको कहीं पर भी हिंदी देखने को नहीं मिलेगा, आपको इंग्लिश में ही समझना होगा। लेकिन बुक बहुत इतना स्टैंडर्ड है और अच्छा है कि आप जो है इजीली सभी चीज़ों को समझ पाएंगे। तो ये आप बहुत जो है ले सकते हैं एसेंशियल इंग्लिश रश्मि श्री दिशा पब्लिकेशन की, जिससे आपकी तैयारी जो है बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है करंट अफेयर्स भी आपको पढ़ लेना है। इस तरह से जो भी चीज़ें मैं आपको बताया उन चीज़ों को यदि आप फॉलो करते हैं तो आपका सिलेक्शन जो है स्टाफ नर्स में जो है हो जाएगा। स्टाफ नर्स और रेडियोग्राफर जो वैकेंसीज आया है उसमें फिर आपको कोई भी परेशानी प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब है। तो कौशल परीक्षा के लिए आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए। तो जो स्टूडेंट जिनके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा नहीं है वो डिप्लोमा कोर्स कर सकते नहीं है, कोई भी बात नहीं है। जब आपका सिलेक्शन हो जाए तब आप जो है कोर्स कंप्लीट करके आप जो है दे सकते हैं। तो अपना तैयारी जो है बेहतर रखिए। इसी तरह के छत्तीसगढ़ में व्यापम हो चाहे पीएससी हो, बहुत सारे वैकेंसी जो है आ, महीने दो महीने पंद्रह दिन में जो है वैकेंसी जो है आता रहता है। तो आपको तैयारी अपना रखना है, जिससे जब भी कोई भी वैकेंसीज निकले आप उसमें डालिए। जब आप लोग फॉर्म फिलअप करेंगे, एग्ज़ाम दिलाएंगे, तो इससे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा। हाँ, इस एग्ज़ाम में मैंने इतना स्कोर गेन किया, नेक्स्ट एग्ज़ाम में मैं इसे और अच्छा परफॉर्मेंस करूँगा, जिससे आपका एक्सपीरियंस लेवल थोड़ा बढ़ेगा और आपको खुद में एक कॉन्फिडेंस नज़र आएगा। तो आई होप कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर मेरे द्वारा दी गई हुई सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.